गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं भाई आप लोग? चलो ये बताओ यार, निडेरिया तक याद हुआ या नहीं हुआ? करण चौहान, दीपिका वालिया, विशाल वर्मा, सृष्टि गुप्ता, उपेंद्र माहौर, बढ़िया बेटा, आप बताइए कैसे हैं? चलो अच्छा, ब्रेन कोरल का नाम बताओ, ब्रेन कोरल का नाम, ब्रेन कोरल का नाम बताइए। मिएंड्रीना, अरे वाह यार, ठीक है। और ये बताइए एनीमोन का क्लाउन फिश के साथ क्या रिलेशन था? एनीमोन का क्लाउन फिश के साथ क्या रिलेशन था? था मतलब है, जो मैंने पढ़ाया था उस रेस्पेक्ट में था बोल रहा हूं मैं। एनीमोन का क्लाउन फिश का रिलेशनशिप क्या होता है? एक्टोकमेंसलिज्म, ठीक है। और एनीमोन का हर्मिट क्रैब के साथ क्या रिलेशनशिप है? हर्मिट क्रैब के साथ, हर्मिट क्रैब के साथ क्या रिलेशनशिप है? प्रोटोकॉपरेशन, यस, प्रोटोकॉपरेशन। और निसर्ग जैन ने दिमाग लगा दिया, वो लिख दिया सेम उसने, क्या अंकित ने लिख दिया तो बस ठीक है, अब सेम लिखते हैं यार, चलो ठीक है यार, मतलब this is smart work, इसको स्मार्ट वर्क बोलते हैं। चलो ठीक है, प्रोटोकॉपरेशन, प्रोटोकॉपरेशन, वेरी गुड बेटा। अब यार और क्या था यार, हाइड्रा का कॉमन नेम बताओ। अच्छा, हाइड्रा का कॉमन नेम, हाइड्रा में common name fresh water polyp बेटा, फ्रेश वाटर पॉलिप बोलना पड़ेगा ना, या फिर वाटर सरपेंट, या फिर वाटर सरपेंट बोलेंगे। Then ये बताइए पॉलीमॉर्फिज्म का बेस्ट एग्जांपल क्या है? सीलेंट्रेटा में पॉलीमॉर्फिज्म का बेस्ट एग्जांपल, सीलेंट्रेटा में पॉलीमॉर्फिज्म का बेस्ट एग्जांपल।
नहीं ओबेलिया नहीं है बेटा, फाइसेलिया है। दीपिका वालिया का जवाब सही है, it is Physalia. Yes it is Physalia. ये बताइए निडेरिया में टोटीपोटेंट सेल्स का नाम, निडेरिया में टोटीपोटेंट सेल्स का नाम, निडेरिया में टोटीपोटेंट सेल्स का नाम, इंटरस्टिशियल सेल्स। चलो ठीक है यार, तो बच्चों एक काम ये करते हैं यार, आज हमें दो फाइलम कंप्लीट करने हैं और छोटे छोटे से, एक टीनोफोरा है और एक है प्लेटिहेलमिन्थेस, ठीक है। तो यार ये हमारी स्लाइड और myself Asif Tyagi, zoology teacher यार आपका, आ, ये जूलॉजी एक्सपर्ट या एजुकेटर, ठीक है। एंड ये इंट्रोडक्शन यार मैं बार बार बताऊं कि M S C zoology, M Phil NET, ये सब जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनको पता ही होगा यार। अब यहाँ पे neet veda का हमारा एक टेलीग्राम ग्रुप है, तो यार ये neet veda को अगर आप लोग ज्वाइन करते हो तो इसका मतलब ये कि आपको मजा आने वाला है, क्योंकि उसमें आपको सेशन की अपडेट्स मिल जाती है एंड टीचर के साथ रेगुलर डिस्कशन या असाइनमेंट की अपडेट्स मिल जाती है, उस चीज का फायदा हो जाता है। यस विशाल वर्मा बायो दिल से, ठीक है। तो यार यहाँ पे बायो दिल से हमारे टेलीग्राम ग्रुप का एक नाम दूसरा भी है। अभी यहाँ पे टीनोफोरा, ये कोने पे अगर आपको दिख रहा है तो ये टीनोफोरा है और इसमें लाइट एमिट होती हुई दिख रही है, इसका मतलब ये बायोल्यूमिनेसेंट है। अब मैं जल्दी से आपको टीनोफोरा कंप्लीट कर दूंगा यार। ये देखो यहाँ पे एक दो फोटो और देखो क्या क्या है यहाँ पे। यहाँ पे इस फिगर में अगर आप देखो तो यहां दिखा रखा है ये दो टेंटाकल निकले हुए दिख रहे हैं आपको, और ये बाहर इसमें कुछ कोम्ब प्लेट्स थी, बाहर इसमें कुछ प्लेट्स हैं जिनका स्ट्रक्चर कोम्ब जैसा होता है, क्योंकि यहां पे यार ये नाम जो भी दे रखे हो। अब यहां देख लेते हैं, चलिए ये दो टेंटाकल दिखा दिए, कोम्ब प्लेट्स दिखा दिए, और अगर इसके हम लोग ये टेंटाकल हटा दें तो ये स्ट्रक्चर आपको जैसा दिख रहा है ना स्फेरिकल सा, ये आंवले जैसा स्ट्रक्चर होता है, और आंवला मतलब होता है गूसबेरी, ठीक है। एंड चलो अब यहां पे देखो मैग्नीफाई करके कोम प्लेट्स को दिखा रखा है, ये कोम रोज दिखा रखी है, और एक यहां पे ये भी स्पेसिफिक सेल्स हैं कुछ, ये ये यहां पे एक नाम है लेसो सेल, यहां पे एक नाम है लेसो सेल। हाँ, ये मैं कुछ नाम आपको फिगर में जो बने हुए हैं वो दिखा रहा हूं। ये एक स्टेटोसिस्ट एक स्ट्रक्चर लिखा हुआ है, ये कुछ हाइड्रोस्टैटिक स्ट्रक्चर है, ये कुछ नाम आप लोग देख लीजिए। बस अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने हिसाब से, क्योंकि वही है ना यार, मैं यहाँ पे स्लाइड पे लिखा लिखा ला दूं और उसको यहाँ पे आके खड़े होके पढ़ दूं, उसमें ये चीजें याद नहीं होती हैं। जब मैं लिखूं आप अपने हाथ से नोट करोगे, चीजें तब याद होंगी। ठीक बच्चों, तो अब यहां पे हमारे पास फाइलम का नाम हमने क्या बताया, ये टीनोफोरा है, ये टीनोफोरा है। अब इसमें सी साइलेंट रहता है, हमें स्पेलिंग यहां से पढ़नी होती है टीनोफोरा। टीनोफोरा में एक चीज ये देखो कि इसका कॉमन नेम क्या है। यहां पे कॉमन नेम तक पहुंचने के लिए मैं आपको एक और बात बताऊंगा। देखिए बायोलॉजी में मैंने आपको शुरू से, मतलब जो, जो चैनल में जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि हम अगर टुकड़ों में चीजों को तोड़ के पढ़ें तो हमें लॉन्ग रन में उसको याद रखने में आसानी रहती है। यहां पे हमने टीनो वर्ड पढ़ा और टीनो का वर्ड होता है कोम, टीनो का मतलब होता है कोम। ये आगे भी अप्लाई होगा। जब हम लोग फिश पढ़ाएंगे ना, वहां पे आपको एक नाम बताएंगे टीनॉइड स्केल्स, टीनॉइड स्केल्स, ठीक है। यहां पे टीनो वर्ड कोम के लिए और फोरा वर्ड जो आता है वो टू बियर के लिए। इसका मतलब ये कि इनके पास कुछ कोम जैसे स्ट्रक्चर्स हैं, हाँ इसका मतलब ये है। तो यहां पे टीनोफोरा का नाम अगर हम लोग बताएं, इसको बोलते हैं हम लोग कोम जेलीज। तो एक तो नाम इसका हो गया कोम जेलीज। कोम जेलीज के अलावा इसका एक नाम होता है, इसको और बोलते हैं हम लोग सी वॉलनट्स। क्या बोल दिया हमने? सी वॉलनट्स। वॉलनट मतलब अखरोट को बोलते हैं हम लोग, ठीक। ड्राई फ्रूट्स में आता है, आपने खाया ही होगा, तो ये सी वॉलनट भी बोलते हैं। या सी वॉलनट के अलावा इसको और बोलते हैं हम लोग सी गूसबेरी। अब ये गूसबेरी जो है, अगर ये आपको पता हो किसको बोलते हैं, तो गूसबेरी बोलते हैं हम लोग इंडियन आंवला। आंवला जो होता है उसको हम लोग गूसबेरी बोलते हैं। तो आंवला आप पहचान रहे होंगे यार, ठीक है, एम्ब्लिका इंडिका है। और आंवला के साथ मैं आपको और कुछ बातें बता दूं आपको। आंवला जो होता है ना, ये विटामिन सी के लिए रिचेस्ट सोर्स होता है। आंवला विटामिन सी के लिए रिचेस्ट सोर्स होता है। चलो यार, यहाँ पे सृष्टि आई वो जस्ट जोकिंग चिल, क्या क्या बातें करने लग गए आप लोग यार। सृष्टि गुप्ता जितना पढ़ाते हैं उतना ही काफी है। यस, जितना पढ़ा दिया बेटा उतना काफी है, इससे बाहर कुछ नहीं आना है। हाँ, इससे बाहर कुछ नहीं आना है। Thanks यार, आपने इतना एक्नॉलेज किया, thanks आपने इतना एक्नॉलेज किया, ठीक है। यहाँ पे आंवला बता दिया विटामिन सी के लिए रिचेस्ट सोर्स है, एंड विटामिन सी का नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। अब ये विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड है, वापस आ जाते हैं क्योंकि अभी टॉपिक से पे आ जाइए। टॉपिक में टीनोफोरा का नाम कोम जेलीज, सी वॉलनट या फिर सी गूसबेरी। अब और सुनो यार, अब यहां पे इसकी फीचर्स मैं आपको एक एक करके अगर लिखूं तो यहां पे हमारे पास एक पॉइंट ये बनेगा कि जो टीनोफोरा है ये एक्सक्लूसिवली मरीन फाइलम है, एक्सक्लूसिवली मरीन। बच्चों यहां पे एक बात ये ध्यान रखना कि ये, क्योंकि जब हम लोग किसी फाइलम की हैबिटेट के बात के बारे में बात करते हैं, हम लोग एक्वेटिक लिख देते हैं, ठीक है। अब अगर हम एक्वेटिक लिख देते हैं तो एक्वेटिक में मरीन फ्रेश वाटर दोनों चीजें आ जाती हैं, लेकिन हमारे पास कुछ फाइलम ऐसे हैं जो कि एक्सक्लूसिवली मरीन है। एक्सक्लूसिवली मरीन में पहला नाम आया हमारे पास टीनोफोरा, इसके बाद पढ़ेंगे हम लोग इकाइनोडर्मेटा, उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग हेमिकॉर्डेटा और प्रोटोकॉर्डेटा। क्या क्या बताया आपको? एक नाम बताया हमने आपको ये टीनोफोरा, ये पहला एक्सक्लूसिवली मरीन है। यही क्वेश्चन बना देते हैं और दो तीन फाइलम का सेट बना देते हैं कि एक्सक्लूसिवली मरीन कौन कौन से हैं। तो एक्सक्लूसिवली मरीन में एक नाम टीनोफोरा आ गया, एक नाम इकाइनोडर्मेटा आएगा, एक नाम हेमिकॉर्डेटा आएगा, एक नाम प्रोटोकॉर्डेटा आएगा। ये चार नाम आपको एक्सक्लूसिवली मरीन में याद रखने हैं। अब आगे आ जाइए, एक्सक्लूसिवली मरीन में अब इकाइनोडर्मेटा भी आता है, लेकिन इकाइनोडर्मेटा में और इसमें कुछ फर्क है। यहां पे हम ये लिखते हैं कि यार ये कैसा होता है, ये पेलेजिक होता है, ये पेलेजिक होता है। पेलेजिक का मतलब क्या होता है? पेलेजिक का मतलब होता है ये सरफेस ड्वेलर होते हैं, ये सरफेस ड्वेलर होते हैं, मतलब ये सरफेस के आसपास आपको तैरते हुए मिलेंगे। लेकिन अगर हम लोग इकाइनोडर्मेटा की बात करते हैं, उसके लिए हमारे पास टर्म आता है, उसको हम लोग बेंथोनिक बोलते हैं या फिर बेंथिक बोलते हैं। इकाइनोडर्मेटा वाले मेंबर जो हैं वो बॉटम पे मिलते हैं सी की, और ये सी में ये उसकी सरफेस के साथ स्विम करते हुए मिलेंगे। चलिए यहां पे पेलेजिक के साथ यहां पे और बता दिया कि ये एक्टिव स्विमर होते हैं, ये एक्टिव स्विमर होते हैं, तैरते हुए मिलेंगे। अब कुछ और चीजें मैं आपको अगर इसके बारे में बताता चलूं तो यहां पे आप ये याद रखना कि इसके जो मेंबर्स हैं वो लाइट एमिट करते हैं, और लाइट एमिट करने के फिनोमिना के लिए हमारे पास क्या नाम होता है, बायोल्यूमिनेसेंस। तो हमने ये लिख दिया बायोल्यूमिनेसेंट, मतलब ये फाइलम ही बायोल्यूमिनेसेंट है। इससे पहले अगर हम लोग बात करें तो निडेरिया में हमने जेलीफिश को बायोल्यूमिनेसेंट बताया था, जेलीफिशेस को हमने बायोल्यूमिनेसेंट बताया था, लाइट एमिट करती है, एंड ये मतलब emission of light from biological origin is called bioluminescence. Emission of light from biological origin is called bioluminescence. जुगनू जो होता है आपने देखा भी होगा शायद, फायरफ्लाई बोलते हैं, वो बहुत कॉमन सा एग्जांपल है, वो बहुत कॉमन सा एग्जांपल है जुगनू का जो है। यहां पे ये भी बायोल्यूमिनेसेंट है, एक तो ये। अब चीजें और समझिए, देखिए क्या क्या याद रखनी है। अभी क्या क्या बताया, एक्सक्लूसिवली मरीन है, पेलेजिक है, then bioluminescent है। आपको तीन बातें तो बताई अभी। अभी और पॉइंट अगर मैं आपको इसका एक एक करके डिस्कस करता चलूं यहां पे, तो यहां पे बच्चों एक नाम, मतलब इसमें ये only medusa present, medusa present, मतलब यहां पे पॉलिप जो होता है ना वो एब्सेंट है। भाई स्विमर है, पॉलिप होता तो फिक्स होता। ये पॉलिप मेड्यूसा पे अगर हम लोग इसको कैटेगराइज करें तो उसका मतलब ये कि ये मेड्यूसा की फॉर्म को रिप्रेजेंट करता है, ये मेड्यूसा की फॉर्म को रिप्रेजेंट करता है। ठीक, और सुनते हैं यार यहां पे इसमें अगर हम लोग लिखें कैरेक्टरिस्टिक सेल, कैरेक्टरिस्टिक सेल, यहां पे कैरेक्टरिस्टिक सेल का एक नाम यहां पे अगर मैं आपको बताऊं, नाम आता है कॉलोब्लास्ट सेल। क्या नाम है? कॉलोब्लास्ट सेल, या फिर कॉलोब्लास्ट सेल के अलावा इसको और बोलते हैं हम लोग ये लेसो सेल। कुछ स्टिकी सेल्स होती है और ये ख-, कुछ मतलब फूड कैप्चरिंग हेल्प करने वाली सेल्स है। क्या नाम बताया? कॉलोब्लास्ट सेल। आपको याद रखना है, ये टीनोफोरा की कैरेक्टरिस्टिक सेल है। बच्चों एक चीज याद रखो, अगर वो पॉरीफेरा में कैरेक्टरिस्टिक सेल पूछे तो नाम आता है कोइनोसाइट। क्या नाम आता है? कोइनोसाइट। अगर वो निडेरिया में कैरेक्टरिस्टिक सेल पूछे तो वहां पे नाम आता है निडोब्लास्ट सेल। और अगर वो यहां पे कैरेक्टरिस्टिक सेल पूछ रहा है तो नाम हमारे पास कॉलोब्लास्ट सेल। चलो अब यहां पे और क्या है, 8 rows of external comb plates. 8 रोज होती है यहां पे कोम्ब प्लेट्स की, ठीक। अब ये जो है made up of cilia, cilia की बनी होती है, and helps in locomotion, and helps in locomotion, locomotion में काम आने वाली स्ट्रक्चर है। क्या बताया? लोकोमोशन में काम आने वाला स्ट्रक्चर है, याद रखना। 8 रोज हैं किसकी? कुछ सीलिएटेड कोम्ब प्लेट्स की, सीलिया की बनी हुई कुछ कोम्ब प्लेट्स होती है, और उनका काम क्या है? उनका काम लोकोमोशन में कंट्रीब्यूट करना है। आगे और सुनो यार, आगे यहां पे और पॉइंट्स अगर हम डिस्कस करें तो फिर अब चीजें आपको, क्योंकि यहां पे ये तो हमने स्पेसिफिक बता दी इसकी, ये तो हमने स्पेसिफिक इसके लिए है जो बता दी है। अब जनरल फीचर थोड़ी सी और सुनिए। जनरल फीचर में अगर हम इसके बारे में बात करें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो यहां पे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा है? यहां पे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। अगर यहां पे ये बॉडी प्लान की बात करें तो बॉडी प्लान जो है यहां पे ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है। अगर हम लोग जर्म लेयर्स के हिसाब से बात करें तो यहां पे हमने लिखा डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन प्लेटिहेल्मिन्थेस से स्टार्ट होगी। और फीचर अगर हम लोग डिस्कस करें यहां पे तो सिमेट्री यहां पे कौन सी आ जाएगी? सिमेट्री यहां पे बाई रेडियली सिमेट्रिकल है, बाई रेडियल सिमेट्री। अब एनसीईआरटी ने रेडियल लिखी हुई है, लेकिन ज्यादा अच्छा वर्ड बाई रेडियल है, तो बाई रेडियल ही लिख दिया। बाई रेडियल नहीं लिखा मिलेगा तो रेडियल लिखा मिल जाएगा, इतना ही तो है। बाई रेडियल सिमेट्री हो गई है। अगर यहां पे टेंटाकल्स के बारे में आपको बता दें तो टेंटाकल्स जो है या तो होते ही नहीं है, या तो होंगे एब्सेंट, और अगर होंगे तो फिर उनका नंबर फिक्स होगा 2 इन नंबर। टेंटाकल्स या तो एब्सेंट होते हैं, अगर होते हैं तो फिर इसका मतलब उनका नंबर कितना होता है, उनका नंबर होगा फिर 2। ठीक है, अब यहां पे ये चलो कोई बात नहीं बेटा, यहां पे ये बता दिया आपको कि टेंटाकल्स जो हैं वो या तो एब्सेंट होंगे या फिर नंबर उनका होगा 2। तो यहां पे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है, डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, बाइरेडियल सिमेट्री है, then tentacle या तो एब्सेंट होंगे या फिर टेंटाकल्स का नंबर होगा 2। इतना समझ में आया? अब यहां पे 2 का मतलब 1 पेयर, ऑब्वियसली 2 का मतलब 1 पेयर, 2 का मतलब 1 पेयर ही हो जाएगा। अब यहां पे अगर हम लोग इसकी कुछ और फीचर के डिस्कस करें यार यहां पे, तो यहां पे हम लोग बात करते हैं कि डाइजेशन कैसा है, डाइजेशन कैसा है। तो डाइजेशन जैसा निडेरिया में पढ़ा था ना, ऐसा ही यहां है यार कि बोथ Both extra and intracellular. Digestion यहां पे एक्स्ट्रा और इंट्रासेल्यूलर दोनों है। रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन के लिए कुछ खास बात नहीं है जो आपको बताई जाए, बॉडी सरफेस आ जाएगा, इसके लिखने की जरूरत नहीं है। नर्वस सिस्टम में भी ऐसा कुछ स्ट्रक्चर नहीं है। यहां पे स्टेटोसिस्ट एक स्ट्रक्चर है, स्टेटोसिस्ट एक स्ट्रक्चर है जो कि हाइड्रोस्टैटिक स्ट्रक्चर है, हाइड्रोस्टैटिक स्ट्रक्चर है। हाइड्रोस्टैटिक का मतलब ये कि पानी में तैरते टाइम बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करने वाले स्ट्रक्चर का नाम स्टेटोसिस्ट। ठीक है, अब यहां पे और बताएं यार क्या है, बस खत्म हो गया है तो फाइलम, ये फाइलम तो ऑलमोस्ट खत्म हो गया भाई। और पॉइंट बताएं, अगर हम लोग रिप्रोडक्शन की बात करें, रिप्रोडक्शन की बात करें तो रिप्रोडक्शन में यहां पे लिख दिया हमने सेक्सुअल ओनली। रिप्रोडक्शन में अगर हमने लिखा है यहां पे सेक्सुअल ओनली, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता ही नहीं है। और सुनो यार, रिप्रोडक्शन में जो हमने बताया कि यार सेक्सुअल ओनली, तो अब यहां पे sexes are not separate. Sexes are not separate का मतलब यह भी हो सकता है कि हम इसको लिख सकते हैं हर्मेफ्रोडाइट, इसको लिख सकते हैं हम लोग हर्मेफ्रोडाइट। तो अभी तो ज्यादातर जगह हम लोग मेनली तो हर्मेफ्रोडाइट ही कंडीशन पढ़ते आ रहे हैं, पॉरीफर्स हर्मेफ्रोडाइट है, निडेरियंस हर्मेफ्रोडाइट है, हालांकि एक्सेप्शंस हैं निडेरिया में, लेकिन जनरली तो हर्मेफ्रोडाइट ही चल रहा है। हर्मेफ्रोडाइट के बाद यहां पे अगर हम लोग फर्टिलाइजेशन की बात करें, फर्टिलाइजेशन यहां पे एक्सटर्नल है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है। और अगर हम लोग डेवलपमेंट की बात करें तो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, और लार्वा का नाम एनसीईआरटी ने लिखा नहीं है, लेकिन नीट में पूछा हुआ है, लेकिन नीट में पूछा हुआ है। लार्वल फॉर्म का नाम होता है सिडिपिड लार्वा। क्या नाम लिख दिया? लार्वल फॉर्म का नाम हमने लिख दिया सिडिपिड लार्वा। क्या बताया? सिडिपिड लार्वा। चलिए, लार्वल फॉर्म का नाम सिडिपिड लार्वा, वैसे तो मेरे लिखने से पहले आप लोग लिख चुके थे। एंड यहां पे और पॉइंट समझिए यार, देखो बस एग्जाम्पल पे आ जाए यार, हाँ एग्जाम्पल पे आ जाते हैं यार। एग्जाम्पल में हमारे पास एक तो नाम दे रखा है प्लूरोब्रैकिया। एग्जाम्पल में हमारे पास एक तो नाम दे रखा है प्लूरोब्रैकिया, जो एनसीईआरटी ने फिगर बना रखी है वो प्लूरोब्रैकिया है, मतलब ऐसे फिगर दिखा रखी है एनसीईआरटी ने, उसके ऊपर ये इस टाइप से ये कुछ कोम प्लेट्स दिखा रखी है, और इन कोम प्लेट्स का नंबर यहां पे 8 होता है, कुछ ऐसे मान लेना। ये स्ट्रक्चर, ये कोम प्लेट्स आ गई है, ये कोम प्लेट्स आ गई है, कुछ ऐसा दिखा रखा है ना। और फिर यहां पे इसके साथ और क्या है देखो, इसके साथ हमने ये इसके टेंटाकल दिखा दिए। तो ये एनसीईआरटी ने फिगर दिखा रखी है प्लूरोब्रैकिया की, एक तो आपको ये याद रखना है। प्लूरोब्रैकिया के बाद एक नाम आता है बीरो, ठीक है, एक नाम आता है सेस्टम, ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग वीनस गर्डल, वीनस गर्डल, या फिर एक नाम आ सकता है टीनोप्लेना, एक नाम आ सकता है टीनोप्लेना, ठीक है, एक नाम आ सकता है सीलोप्लेना, बहुत सारे नाम आ गए भाई, ठीक है। एनसीईआरटी ने एक आध नाम दे रखा है, लेकिन एक बार नाम अगर हम लोग दोबारा सुन ले क्या क्या नाम लिखे हैं हमने। प्लूरोब्रैकिया जो एनसीईआरटी ने फिगर दे रखी है उसको बनाया, उसके बाद बीरो एक नाम है, एक सेस्टम नाम है, एक टीनोप्लेना नाम है, एक सीलोप्लेना नाम है। ये कुछ नाम बताया आपको, टीनोफोरा खत्म। अब टीनोफोरा खत्म कर दिया हमने। आप अगर एनसीईआरटी लेके बैठे हो या फिर अगर आप अपनी नोटबुक पे कुछ भी नोट करते हो तो एक काम ये करते हैं, मैं आपको दो तीन मिनट का समय देता हूं, टाइम देता हूं, आप रिवाइज करिए, उसके बाद मैं रैप-, मैं रैपिडली रिवाइज कराता हूं, उसके बाद मैं रैपिडली रिवाइज कराता हूं। अगर आपके पास एनसीईआरटी या नोटबुक जो भी आप पढ़-, लिखा हो, जहां पे भी आपने नोट किया हो, एक बार आप रीडिंग मारिए, फिर मैं आपको याद कराता हूं। बस इसको याद करके उठना है ना, इसको याद करके उठना है बस, बस अब क्लासिफिकेशन की जरूरत नहीं है। देखो प्लूरोब्रैकिया फिगर में दिखा रखा है, हाँ, then यहाँ पे सीलोप्लेना फिगर में दिखा रखा है, अभी हमने लिखा था टीनोप्लेना सीलोप्लेना। फिर यहाँ पे ये कुछ यूक्लोरा रबरा एक मतलब टीनोफोर विद निडोब्लास्ट, ये एक्सेप्शन है। नॉर्मली टीनोफोरा में निडोब्लास्ट नहीं होती है, लेकिन एक्सेप्शनली एक आध में, मतलब ये लिखा है यूक्लोरा रबरा, ये एक्सेप्शन है, इसमें यहाँ पे निडोब्लास्ट मिलती है। इतना स्पेसिफिक पूछा नहीं जाता है वैसे, अब इतना डिटेल पूछा नहीं जाता है। यहाँ पे ये बैरो दे रखा है, इसमें टेंटाकल्स नहीं होते। इसमें आप देखिए चारों तरफ से घुमा फिरा के इसको दिखा दिया, इसमें टेंटाकल्स नहीं होते हैं। हाँ, ये नो टेंटाकल वाला एक्सेप्शन है, ये नो टेंटाकल वाला एक्सेप्शन है। फाइलम प्लेटिहेल्मिन्थेस अभी एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन पहले यहां तक बताइए किसी को कुछ डाउट हो तो यार। चलिए 20 मिनट्स लगे हमें टीनोफोरा कंप्लीट करने में, अब मुझे बस 2-4 मिनट दीजिए इसको रिवाइज कराने में। डन भाई, हो गया याद बच्चों? डन? बताएं आप पॉइंट क्या क्या है। अच्छा अभी याद नहीं हुआ, चलो फिर एक काम करते हैं, एक बार दोबारा से सुनिए यार क्या क्या पढ़ा हमने। टीनोफोरा में टीनो वर्ड हमने कोम के लिए बताया, तो टीनोफोरा का हमने कॉमन नेम क्या क्या बताया? टीनोफोरा का कॉमन नेम बताया, इसको कोम जेलीज बोलते हैं, इसको हम लोग सी वॉलनट बोलते हैं, इसको सी गूसबेरी बोलते हैं। ये तो हमने नाम बता दिए कॉमन नेम। इसके बाद लिखा हमने इसका पहला पॉइंट कि एक्सक्लूसिवली मरीन होते हैं, लेकिन सरफेस ड्वेलर होते हैं, मतलब पेलाजिक होते हैं। उसके बाद लिखा हमने कि ये बायोल्यूमिनेसेंट होते हैं, मतलब ये लाइट एमिट करते हैं। फिर हमने ये बताया कि यार यहाँ पे ये क्योंकि जितने भी आपको फिगर दिखाई सब आपको स्विम करते हुए दिखाए, इसका मतलब ये कि मेड्यूसा फॉर्म को रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे पॉलीफॉर्म नहीं होती है, यहाँ पे पॉलीफॉर्म नहीं होती है, क्योंकि पॉलीप होती है तो फिक्स होती है, तो सब तैर रहे हैं, तो यहाँ पे मेड्यूसा फॉर्म को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और फीचर यहाँ पे आपको बताया कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक सेल का नाम है यहाँ पे कॉलोब्लास्ट, जिनको हम लोग लेसो सेल बोलते हैं। इसके बाद फिर आपको ये बताया कि यहाँ पे 8 एक्सटर्नल प्लेट्स की रोज होती है, हाँ सीलिया की बनी प्लेट्स होती है, और वो जो प्लेट्स है बेसिकली वो सीलिया की बनी हुई है, तो वो किसमें लोकोमोशन में हेल्प करती हैं। टेंटाकल के बारे में बताया कि टेंटाकल का नंबर या तो एब्सेंट है या फिर अगर होंगे तो 2 होंगे, मतलब 1 पेयर होगा।
फिर ये बताया आपको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान है, डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है, बाइरेडियल सिमेट्री है, बाइरेडियल सिमेट्री है। इसके बाद फिर आपको बताया कि डाइजेशन एक्स्ट्रा इंट्रा दोनों है। फिर बताया आपको बैलेंसिंग के लिए यहाँ पे स्टेटोसिस्ट है जो कि तैरते टाइम उसको बैलेंस बनाने में हेल्प करेगा। रिप्रोडक्शन खाली सेक्सुअल होता है बताया आपको, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, और यहाँ पे लार्वा का नाम सिडेपिड लार्वा। बस इतना बताया आपको जो टीनोफोरा के बारे में याद रखना है। इसके बाद एक भी पॉइंट नहीं पूछेगा, इसके बाद कुछ पॉइंट नहीं पूछेगा, मेरे कहने से कुछ नहीं यार, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ट्राई करिए, आपको समझ में आ जाएगा कि यार ये चीज वेरीफाई हो रही है नहीं हो रही है, ये चीज वेरीफाई हो रही है नहीं हो रही है। चलिए अब आ जाते हैं प्लेटीहेलमिन्थ्स पे। प्लेटीहेलमिन्थ्स में यहाँ पे शीट में स्लाइड में क्या लिखा है, हाँ, अभी इसको मैं एक एक करके जरा एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो हम एक काम करते हैं यार कि पहले देख लेते हैं स्ट्रक्चर में क्या क्या दिखा रखा है। बच्चों ये फिगर आपके सामने जो आई है, ठीक है, ये फिगर जो आपके सामने आई है, ये फिगर यहाँ पे प्लेनेरिया की है, ठीक है, ये फिगर यहाँ पे प्लेनेरिया की है जिसको हम लोग ड्यूजेसिया भी बोलते हैं। और यहाँ पे इस फिगर में जो कुछ चीजें दिख रही हैं, अगर उनको मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूं क्या क्या है और किस किस काम में आने वाले स्ट्रक्चर हैं वो। यहाँ पे देखो ये ऑसिली लिखा हुआ है कुछ, ये ऑसिली का मतलब ये काइंड ऑफ आईज है, not proper eyes, क्योंकि यहाँ पे इनका कोई विजुअल फंक्शन नहीं है, कोई इमेज विमेज नहीं बनेगी, बस इतना है कि लाइट की इंटेंसिटी को गेज कर लेंगे इससे। ये नाम ऑरिकल लिखा हुआ है, ऑरिकल जैसे हमारे कान होते हैं ना, ऐसे इसके भी कान से निकले हुए हैं, ये कुछ कीमो रिसेप्टर्स होते हैं। फिर यहाँ पे गैंग्लिया मतलब सेरिब्रल गैंग्लिया, और सेरिब्रल गैंग्लिया के बाद फिर यहाँ पे ये कुछ गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी लिखी हुई है। Then इसके बाद यहाँ लिखा है फेरिंजियल चैम्बर लिखा हुआ है। आपने एक बात गौर करी यहाँ पे इस फिगर में, आप एक बात ये देखना कि हमने माउथ यहां बना रखा है, हमने माउथ यहां बना रखा है, माउथ यहां नहीं है, माउथ यहां नहीं है। एक्चुअली इसका ये प्रॉपर हेड नहीं है। कभी आप ये सोचो कि इसका हेड है, क्योंकि हेड हम बॉडी के उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं जहां पे माउथ हो, हाँ, और सेंसरी स्ट्रक्चर्स हो। तो यहाँ पे सेंसरी स्ट्रक्चर तो है लेकिन माउथ नहीं है। भाई हम देखें यहाँ पे हमारा माउथ है और हमारे ज्यादातर सेंसरी स्ट्रक्चर यही हो गए, तो ये हमारा हेड है। यहाँ पे ये यहाँ आ गया माउथ, तो इसलिए ये इसका हेड डिस्टिंक्ट नहीं है, हेड क्लियर नहीं है इसका। और फिर यहाँ पे देखो ये नर्व कॉर्ड या नर्व दिखा रखी है। चलिए इसके बाद यहाँ पे और क्या है, इसके बाद हमारे पास नर्वस सिस्टम के रिगार्डिंग अगर आप लोग इस फिगर को देखो, ये हॉरिजॉन्टल दिखा रखा है, लेकिन अगर आप वर्टिकल सोचो तो ऐसा लग रहा है ना जैसे लेडर हो। आपको यहाँ पे फिगर में ऐसा दिख रहा होगा जैसे लेडर है, तो ये स्ट्रक्चर जैसे दिख रहा है ना आपको ये, तो ये नर्वस सिस्टम में कुछ लेडर जैसा प्लान आता है, अभी बताएंगे। नर्वस सिस्टम में लेडर जैसा प्लान आता है, अभी लिखेंगे हम। फिर यहाँ पे ये कुछ गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी, फेरिंग्स, माउथ ये लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ये प्लेनेरिया की फ्लेम सेल्स है, और फ्लेम सेल में यहाँ पे इसको दिखा रखा है एक फ्लेम सेल को, मतलब पूरी बॉडी में ऐसे फैली हुई है, ये पूरी बॉडी से वेस्ट कलेक्ट करेंगे और वेस्ट को फिर ये एलिमिनेट कर देंगी बाहर। ठीक, यहाँ पे फ्लेम सेल का स्ट्रक्चर आपको डाइजेशन सॉरी एक्सक्रीशन पढ़ाते टाइम भी आपको बताया था, यहाँ पे भी अभी डिस्कस करेंगे। अभी लिखा क्या है छोड़ो यहाँ पे, अभी आगे हम लोग अगर पॉइंट बताएं तो यहाँ पे रिप्रोडक्टिव सिस्टम कुछ बना रखा है, ओवरी है, टेस्टिस है, दोनों मतलब ओवरी और टेस्टिस एक ही एनिमल में दिख रही है, तो उसका मतलब ये हर्मेफ्रोडाइट हो गया।
तो ये हर्मेफ्रोडाइट हो गया ना। फिर यहाँ पे इन्होंने जगह छोड़ दी है, क्लासिफिकेशन बता दिया, और क्लासिफिकेशन के बाद ये ड्यूजेसिया दोबारा बना हुआ आ गया। फिर यहाँ पे इसकी तो कोई खास जरूरत नहीं है, ये नोटोप्लेना की भी जरूरत नहीं है। शीस्टोसोमा अभी बताएंगे कुछ, इसके बारे में कुछ समझाना है। इसके बाद ये फैशियोला है, इसको भी बताएंगे। और ये पैरागोनिमस लंग फ्लूक होता है, इसकी भी जरूरत नहीं है, लंग फ्लूक की जरूरत नहीं। पहले दो फिगर जो है इनको बताएंगे। ट्रीमेटोडा क्लास का नाम है, ट्रीमेटोडा इसकी क्लास का नाम है। इधर यहां पे ये दिख रहा है टीनिया, और टीनिया में फिगर आपको दिख रही है टेप जैसी, और ये एनसीईआरटी की फिगर ही उठा के बना रखी है। फैशियोला है, इसको लीवर फ्लूक इससे पहले वाली स्लाइड में, ये भी फैशियोला है, हाँ, और ये भी फैशियोला है। बस फिगर ये एनसीईआरटी की दिखा रखी है, वो नॉर्मल फिगर उठा के कहीं से दिखा दी है ना। इसके बाद यहां पे हमारे पास लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आ गया, तो जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। उसके बाद हम लोग सेशन को अभी एंड करें यार, नहीं अभी तो पढ़ लें यार। बिलहार्जिया, बिल्कुल, Schistosoma bilharzia is blood fluke, Schistosoma bilharzia is blood fluke. बताते हैं यार ब्लड फ्लूक के बारे में क्या क्या है यार। चलो बच्चों, यहां पे हमारे पास एक हेडिंग है प्लेटिहेलमिन्थेस, जरा एक एक करके मैं आपको ये याद करा दूं इसके बारे में क्या क्या चीजें हैं। प्लेटिहेलमिन्थेस में बच्चों ये बताओ इस प्लेटी का क्या मतलब है, इस प्लेटी का मतलब क्या है, आप में से कोई बताएगा? इस प्लेटी वर्ड का क्या मतलब है अगर आप में से कोई बताए? फ्लैट, चलो ठीक है, तो प्लेटी का मतलब यहां पे है फ्लैट, और हेलमिंथ का मतलब यहां पे क्या है, वॉर्म। तो बस आ गया मतलब, प्लेटीहेलमिन्थ्स का मतलब फ्लैट वॉर्म्स, प्लेटीहेलमिन्थ का मतलब फ्लैट वॉर्म। पहला पॉइंट तो ये आ गया। अब यहां पे फ्लैट कैसे, फ्लैट का मतलब यहां पे ये हो गया कि dorso ventrally flattened, dorso ventrally flattened. आपके आसपास कोई फ्लैट चीज है क्या? ये मान लीजिए, जैसे अगर मैं इस कीपैड की बात करूं, ये कीपैड ये आपको ऐसा दिख रहा है, लेकिन अगर मैंने इसको ऐसे होल्ड कर लिया तो आप समझ गए ये फ्लैट होता है ना, फ्लैट होता है ना, ठीक है। तो बस ऐसे ही मान लीजिए कि ये एनिमल भी बिल्कुल ऐसे चपटे होते हैं, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, इसीलिए नाम फ्लैट। बिल्कुल कॉकरोच भी, कॉकरोच भी डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होता है, तो यहां पे डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बता दिया। अब फिर हमने आपको बताया था कि जब हमें कोई फाइलम पढ़ना है ना, उसकी पहले तो ये कि उसका नाम कहां से आ रहा है, और उसके बाद फिर हमें उसकी हैबिटेट पढ़नी है। हैबिटेट में अगर मैं आपको इसके बारे में बताऊं तो फिर ये पता है आपको कि मोस्टली एंडोपैरासाइट्स है, मोस्टली एंडोपैरासाइट्स है, ठीक है। अब ये एंडोपैरासाइट्स ये ऑन एनिमल्स, इंक्लूडिंग मैन, मतलब मैन से लेके और बहुत सारे एनिमल्स हैं उनके लिए एंडोपैरासाइट्स हैं। लेकिन एक बात है, कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि फ्री लिविंग है, फ्री लिविंग भी है, और इस फ्री लिविंग वाले का नाम आपको याद रखना जरूरी है। एक्सेप्शन ही पूछे जाते हैं ना, एक्सेप्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्सेप्शन में यहां पे लिखा ड्यूजेसिया, एक्सेप्शन में ड्यूजेसिया, ड्यूजेसिया का दूसरा नाम प्लेनेरिया, ड्यूजेसिया का दूसरा नाम प्लेनेरिया। तो ये फ्री लिविंग है, ये फ्री लिविंग है, आपको ये याद रखना है। अब आगे और बताएं आपको। अब यहां पे देखो कि अगर हम लोग प्लेटीहेलमिन्थीस के बारे में जो चीजें बता रहे थे वो ये देखिए, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन तो आपको याद है ना, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन तो याद है। तो यहां पे यार ये अगर हम लोग लिखें first to represent, Platyhelminthes are first to represent. Platyhelminthes से पहली बार क्या क्या आ रहा है? प्लेटीहेलमिन्थीस से पहली पहली बार क्या आ रहा है? प्लेटीहेलमिन्थीस में पहली बार आ रही है bilateral symmetry, first to represent bilateral symmetry, ठीक है, बायलेटरल सिमेट्री इससे पहले कहीं नहीं है। First to represent triploblastic condition, triploblastic condition इससे पहले कहीं नहीं है। First to represent triploblastic condition. और बताइए यार, first to represent organ level of organisation, ये आ गया। और कोई बात जो यहां से स्टार्ट हो रही हो, और कोई बात जो यहां से स्टार्ट हो रही हो? सीलोम के बारे में तो एसिलोमेट कंडीशन है, वो इससे पहले वाले में भी एसिलोमेट बोल देते हैं, इसलिए एसिलोमेट नहीं, एसिलोमेट इससे पहले वाले को भी एनसीईआरटी बोल देती है, एनसीईआरटी इससे पहले वालों को भी वो एसिलोमेट बोल देती है। चलो अब यहां पे ये अगर हम लोग यार बॉडी प्लान तो इससे पहले भी वही कॉमन है यार। First to represent alimentary canal, first to represent alimentary canal, alimentary canal सबसे पहले यही रिप्रेजेंट हो रही है, ठीक है। अरे वाह यार, ये किसने लिखा, जरा मैं नाम पढ़ लूं। एक पीयूष पांडे जी ने एक बढ़िया सा जवाब दिया यार। हाँ, पीयूष पांडे ने एक और बढ़िया जवाब दिया है। तो यहां पे हम क्या लिखे, first to represent specialised, first to represent specialised excretory structure, first to represent specialised excretory structure. इससे पहले बॉडी सरफेस थी जिसके थ्रू एक्सक्रीशन हो रहा था, लेकिन यहां पे स्पेशल स्ट्रक्चर डेवलप हो गया Undifferentiated layer is present in the form of parenchymatal meshes. हाँ बेटा यहाँ पे चलो, अब यहाँ पे यार ये पॉइंट आ गया कि स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, ये पांच चीजें आप याद रख लेना जो प्लेटीहेलमिन्थेस से स्टार्ट हो रही है। ये पांच चीजें आप याद रख लेना जो कि प्लेटीहेलमिन्थेस से स्टार्ट हो रही है। इतनी बात याद हो गई। अब और सुनो यार, अगर इतनी बातें याद हो गई तो और सुनो यार, यहाँ पे प्लेटीहेलमिन्थेस के बारे में आपको ये तो याद है ना कि यार यहाँ पे बॉडी प्लान कैसा है यार। यहाँ पे बॉडी प्लान होता है ब्लाइंड सेक, और ये ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान जो है ना वो इससे पहले भी एसटी कोई नई बात नहीं है, वो यहां से स्टार्ट नहीं हो रहा है, वो पहले से स्टार्ट हो चुका है। ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान के बाद फिर यहां पे अब हम लोग प्लेटीहेलमिन्थेस के बारे में कुछ स्पेसिफिक बातें हैं वो याद कर लें यार। यहां पे आपको लिखा हुआ है कि इसमें hooks and suckers, hooks and suckers are present, hooks and suckers are present. अब ये हुक्स एंड सकर जो है किस काम में हेल्प करते हैं? हुक्स एंड सकर्स हेल्प करते हैं, लिखा हमने हेल्प्स इन अटैचमेंट, ये अटैचमेंट में हेल्प करने के लिए है। अटैचमेंट वो किसके साथ? होस्ट के टिश्यूज के साथ अटैच करने में, होस्ट की बॉडी के साथ इसको अटैच करने में हुक्स एंड सकर्स काम करते हैं। होस्ट की बॉडी के साथ इसको अटैच करने में इसके हुक्स एंड सकर्स काम करते हैं। अब यहां पे बच्चों एक बात और थी, एलिमेंट्री कैनाल सबसे पहले यहीं स्टार्ट हो रही है ना, वो तो याद है, लेकिन ये जो एलिमेंट्री कैनाल है यहां पे, वो एलिमेंट्री कैनाल जो होती है ब्लाइंड होती है। एलिमेंट्री कैनाल यहां पे ब्लाइंड होती है। अगर एलिमेंट्री कैनाल ब्लाइंड है, इस बात का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यहां पे यह हुआ कि एलिमेंट्री कैनाल को ऐसा लिखते हैं हम लोग, इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट बोलते हैं। इनकम्प्लीट का मतलब यह हुआ कि यहां पे एंटेस्टीन जो है वो ब्लाइंड है, और एंटेस्टीन ब्लाइंड है तो इसका मतलब यहां पे क्या है कि यहां पे एनस नहीं है एक्चुअली। इसका मतलब यही तो हुआ ना कि अगर हमारी एंटेस्टीन आगे जाके एक तरफ तो माउथ है, दूसरी तरफ अगर जाके बंद हो जाए तो इसका मतलब वो ब्लाइंड, ब्लाइंड ही हो जाएगी ना। तो यहां पे यार ये बताया कि एलिमेंट्री कैनाल इनकम्प्लीट है, इसका मतलब ये हुआ कि एंटेस्टीन ब्लाइंड है, और एंटेस्टीन ब्लाइंड होने का मतलब ये कि इसमें mouth is the only opening, mouth is the only opening of alimentary canal as anus is absent. Alimentary canal में बस एक माउथ ओपनिंग है, यहां पे एनस नहीं होता, यहां पे एनस नहीं होता, ठीक। अब आगे और आ जाते हैं यार, ये हमने इसके एलिमेंट्री कैनाल के रिगार्डिंग कुछ जगह एब्सेंट भी है, एलिमेंट्री कैनाल कुछ जगह टोटली एब्सेंट है। अब वो एब्सेंट कहां है कैसे, वो अभी आगे डिस्कस करेंगे, अभी वो आगे डिस्कस करेंगे। फिर यहां पे रेस्पिरेशन के लिए तो बॉडी सरफेस है, रेस्पिरेशन के लिए तो यहां पे बॉडी सरफेस है, कोई अलग से स्ट्रक्चर नहीं है।
रेस्पिरेशन के लिए बॉडी सरफेस है, अलग से कोई स्ट्रक्चर नहीं है। ब्लड वेस्कुलर सिस्टम होना नहीं है क्योंकि वो एनेलिडा से स्टार्ट होता है, वो एनेलिडा से स्टार्ट होता है। तो यहां पे एक स्ट्रक्चर है एक्सक्रीशन के लिए, हम लोग क्या लिखते हैं, बाई फ्लेम सेल्स, वो इसकी कैरेक्टरिस्टिक सेल्स है। फ्लेम सेल्स का एक और दूसरा नाम होता है, क्या नाम लिखा हमने, पहले तो लिखा हमने फ्लेम सेल्स। फ्लेम सेल्स को हम लोग एक और नाम देते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया। क्या नाम दिया, प्रोटोनेफ्रीडिया। और प्रोटोनेफ्रीडिया के अलावा इसका एक और नाम देते हैं, इसको और बोलते हैं हम लोग सोलेनोसाइट्स। ठीक है, फ्लेम सेल बोल दिया, प्रोटोनेफ्रीडिया बोल दिया, सोलेनोसाइट्स बोल दिया, इतने नाम आ गए। अब और सुनो यार, ये जो फ्लेम सेल्स हैं, हाँ, इनका नाम ऐसा क्यों है और, और प्रॉपर्टीज क्या है। फ्लेम सेल्स का अगर हम लोग ये प्राइमरी बोला हमने, और प्राइमरी फंक्शन अगर मैं आपको बताऊं तो फ्लेम सेल्स का प्राइमरी फंक्शन ऑस्मोरेगुलेशन है। फ्लेम सेल्स का प्राइमरी फंक्शन ऑस्मोरेगुलेशन है, एक तो ये बात याद रखनी है। ठीक, फ्लेम सेल का नाम ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें अगर हम लोग ये स्ट्रक्चर, इसका एक सेल का हम ये दिखाएं, इस सेल में हमारे पास ये स्ट्रक्चर आ रहा है और इस सेल में हमारे पास यहां पे ये कुछ सीलिया का पूरा बंच है, और ये जो सीलिया का बंच है ना, इसका मूवमेंट जो होता है ना, ऐसा लगता है जैसे फ्लेम फ्लिकर कर रही हो, तो ये फ्लेम की फ्लिकरिंग से रिजेंबल करता हुआ इसका स्ट्रक्चर है, हाँ, इसीलिए इसका नाम फ्लेम सेल्स है। और फ्लेम सेल्स जो है, अगर हम लोग ये प्लेटीहेलमिन्थिस के अलावा और कहीं भी मिलती है क्या, प्लेटीहेलमिन्थिस के अलावा एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में लिखा हुआ है, प्लेटीहेलमिन्थिस में नहीं लिखा हुआ है। रोटीफर्स में मिलती है, रोटीफर्स का मतलब ये माइनर फाइलम है। रोटीफर्स के अलावा यहां पे आपको और लिखा हुआ मिल सकता है कि सम एनालिड्स में मिलती है। क्या लिखा हमने, सम एनालिड्स लिखा हुआ मिल जाएगा। या फिर इसके अलावा आपको और लिखा हुआ मिल सकता है कि सिफेलोकॉर्डेट्स में भी मिलती है। किसमें, सिफेलोकॉर्डेट्स। और सिफेलोकॉर्डेट्स का एक रिप्रेजेंटेटिव मैं आपको अगर बता दूं, आपको अगर सिफेलोकॉर्डेट नहीं लिख के देगा तो वो हो सकता है आपको एम्फिऑक्सिस लिख के दे दे, इसका एक मेंबर है एम्फिऑक्सिस, जिसको और बोलते हैं हम लोग ब्रैंकियोस्टोमा। तो ये इंफॉर्मेशन कहां लिखी हुई है, ये इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। Sir why is this channel so underrated, you teach teach very nice, Rupal Sharma. बेटा किसी भी चीज को एस्टेब्लिश होने में टाइम लगता है, मुझे ये लगता है ना। तो अभी हम कई बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, बायोलॉजी मैं भी अपने आप को अभी स्टूडेंट ही मानता हूं यार। तो मतलब ये कि अगर हम अपने जेस्टेशन की बात करें वहां पे नाइन मंथ लगते हैं, या फिर ये कि अगर हम लोग एलिफेंट के जेस्टेशन की बात करें वहां पे टू इयर्स लगते हैं। और इवन ये कि अगर हम लोग किसी सीड को भी जमीन में डाल देना तो सीड से भी उसके ट्री बनने में टाइम लगता है, हाँ, और ट्री बनने के बाद उसके फ्रूट आने में टाइम लगता है। तो अभी यार हमने एक पेड़ लगाया है, neet veda का मतलब ये हमने एक पेड़ लगाया है, ठीक है, और ये जो पेड़ है अभी ये फ्रूट देगा यार, और ये पेड़ लगाना पर्पस यहाँ पे ऑब्वियसली आपको पता होगा यार, यहाँ पे कोई पेड़ तो होता नहीं यार, ये तो ये तो फ्री है। और आप जैसे बच्चे अगर इसको मतलब लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तो इसकी रेटिंग बढ़ जाएगी, ठीक है, इसकी रेटिंग बढ़ जाएगी। हम कोई जल्दबाजी में नहीं यार, आपने देखा होगा जितना भी टाइम हो गया है हमारे पैशन में कोई कमी नहीं यार। जो टीचर यहाँ पे जुड़े हुए हैं उनके पैशन में कोई कमी नहीं है, उनके टीचिंग के स्टाइल में कोई कमी नहीं है यार, वो उतनी एनर्जी से पढ़ाएँगे आपको। मैंने यार ये नहीं कि उतने कि जितना दिन जितना मेरा टाइम चलता है उतना चल रहा है यार, तो कोई बात नहीं यार। हाँ मतलब हम कुछ इस टाइप के लोग हैं कि हम लोगों में पेशेंस है और हम उम्मीद करते हैं कि चैनल बहुत अच्छा काम करेगा अगर आप लोग जुड़े रहेंगे। इस चैनल से रैंक आएँगी भाई, हाँ इस चैनल से रैंक आएँगे। आप इतने अच्छे अच्छे बच्चे जुड़े हुए हो, इतने अच्छे अच्छे बच्चे जुड़े हुए हो तो रैंक आएँगे बिल्कुल। और ये एक्सक्रीटरी सिस्टम में लिखा हुआ है, ये जो मैंने ये इंफॉर्मेशन आपको बताई ना रेड कलर वाली और ये इधर ग्रीन कलर वाली, ये एक्सक्रीटरी सिस्टम में लिखा हुआ है, ठीक है। लव you बच्चों, लव you, love you बच्चों, लव you बच्चों, ठीक है। नहीं हार्ड वर्क मतलब ये कि ये अगर मैं हार्ड वर्क कर सकता हूं तो आप भी करिए यार, ठीक है। हार्ड वर्क मैं ये नहीं कह रहा हूं चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करने के लिए हार्ड वर्क करना है, आपको अपनी पढ़ाई में हार्ड वर्क करना है कि आप कहीं पे भी बैठो ना तो आप एक्सेल करो, और अगर आप एक्सेल करो तो कम से कम बायोलॉजी के बारे में यार ये छोटा मोटा मेरा नाम है वो बोल दो कि उसने कैसा है कि सर से पढ़ते हैं यार, तो अच्छा लगता है यार। चलिए खैर यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग टॉपिक पे यार। तो ये प्लेटीहेलमिन्थेस में आपको हमने प्लेटी ये कुछ इसके एक्सक्रीशन के बारे में तो बता दिया, एक्सक्रीशन के बारे में तो बता दिया। अब आ जाते हैं हम लोग इसके नर्वस सिस्टम के बारे में। एनसीईआरटी ने तो लिखा नहीं है लेकिन कुछ बता दें आपको। नर्वस सिस्टम के बारे में आपको अगर दिया जाए कि नर्वस सिस्टम लैडर लाइक कहां होता है, तो नर्वस सिस्टम का पैटर्न जो है वो लैडर लाइक है, मतलब कुछ इस टाइप का पैटर्न आता है, तो हमने बोल दिया ये लैडर लाइक नर्वस सिस्टम होता है। रिसेप्टर्स हैं यहां पे लेकिन कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि डिस्कस करे जाएं। रिसेप्टर I type structure मिलते हैं कहीं कहीं कहीं, लेकिन वो कुछ ऐसा नहीं है कि इंपॉर्टेंट हो डिस्कस करे जाएं। तो अब आ जाते हैं हम लोग सीधा इसके रिप्रोडक्शन पे, और रिप्रोडक्शन में यहाँ पे ये कुछ मैं आपको बताऊं कि एक तो ये कि प्लेटीहेलमिन्थेस के मेंबर जो है ना वो जैसे अभी टीनोफोरा में हमने पढ़ा था ना हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, तो बस यहां पे भी अभी हर्मेफ्रोडाइट याद रखो, अभी तक हर्मेफ्रोडाइट ही चल रहा है यार स्पेशली। तो यहां पे ये हर्मेफ्रोडाइट है, लेकिन आप देख रहे होंगे यार कि मैंने यहां पे लाइन खींच रखी है बाइफर्केशन के लिए। चलो ऐसे करते हैं हर्मेफ्रोडाइट, लेकिन एक्सेप्शन बता दूं आपको यार, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट में यहां पे एक नाम आपको अगर मैं लिख के दूं, एक्सेप्ट में एक नाम है शीस्टोसोमा। क्या नाम है? शीस्टोसोमा। और शीस्टोसोमा में भी अगर मैंने स्पीशीज का नाम लिखा हीमेटोबियम, जिसको अभी किसी बच्चे ने बिलहार्जिया लिखा था, शीस्टोसोमा में मेल और फीमेल जो हैं वो अलग होते हैं। शीस्टोसोमा में मेल फीमेल अलग अलग होते हैं, ये टेपवर्म नहीं होता। हाँ, ये टेपवर्म नहीं होता, it is a kind of fluke, इसको ब्लड फ्लूक बोलते हैं। शीस्टोसोमा इज ब्लड फ्लूक, ठीक, पीयूष पांडे ने लिखा था शायद, है ना। चलो अभी बच्चों और बताते हैं। अब यहां पे अगर हम लोग फर्टिलाइजेशन की बात करें कैसा है भाई, अब हम फर्टिलाइजेशन डिस्कस करते हैं कैसा है। तो यहां पे फर्टिलाइजेशन जो है, यहां पे फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल है, उधर एक्सटर्नल था। डेवलपमेंट यहां पे इनडायरेक्ट है, डेवलपमेंट यहां पे इनडायरेक्ट है। और लार्वल फॉर्म्स के कुछ नाम हैं जो अभी आगे पढ़ने में आएंगे। लार्वल फॉर्म्स हैं, लेकिन लार्वल फॉर्म के नाम अभी आप वेट करिए, अभी 20 मिनट और बचे हैं सेशन में प्लेटीहेल्मिन्थेस कंप्लीट करने में, वहां पे आपको इसके नाम याद हो जाएंगे। अब बच्चों एक बात और समझिए, लार्वल फॉर्म तो बता देंगे कौन-कौन सी है, लार्वल फॉर्म तो बता देंगे कौन-कौन सी है। अब मैं आपको प्लेटीहेल्मिन्थेस के कुछ मेंबर हैं, हाँ, जिनके बारे में मैं आपको थोड़ा समझाना चाहूंगा जो इंपॉर्टेंट है। प्लेटीहेल्मिन्थेस के कुछ मेंबर जो मुझे आपको पढ़ाने हैं, उनमें मैं अगर आपको नाम बताऊं, देखिए एक काम ये करें जरा कुछ जगह देखें यार आगे, चलो यहां पढ़ते हैं, पूरा बोर्ड मिल रहा है यहां पे। यहां पे हमने एक नाम लिखा फैशियोला, क्या नाम लिखा? और फैशियोला में हमने नाम लिखा हिपैटिका, फैशियोला हिपैटिका। फैशियोला हिपैटिका का नाम होता है शीप लिवर फ्लूक, क्योंकि ये शीप के लिवर में या फिर बाइल डक्ट में मिलता है। कहां मिलता है? शीप के लिवर में या बाइल डक्ट में मिलता है। इतनी बात समझ में आई। अब ये डाइजेनेटिक होता है, ये डाइजेनेटिक होता है, डाइजेनेटिक। इसमें इसका प्राइमरी होस्ट जो है वो तो हमने लिख ही दिया कि शीप है, हाँ काउ वगैरह भी हो सकता है लेकिन मेनली शीप है। और सेकेंडरी होस्ट जो है यहां पे वो होता है एक स्नेल, सेकेंडरी होस्ट होता है एक स्नेल। अब स्नेल के भी कई सारे नाम होते हैं बच्चों। हाँ, स्नेल के नाम अगर मैं बताऊं आपको, बुलिनस होता है, प्लेनॉर्बिस होता है, इस टाइप के नाम आते हैं। लिम्यूलस, अ, लिम्यू, नहीं सॉरी, लिमनिया, लिमनिया, प्लेनॉर्बिस, बुलिनस, इतने दो तीन नाम मैंने आपको वर्बली बता दिए, लिखे नहीं है। अब यहां पे फैशियोला जो है ये करेगा क्या यार? फैशियोला में ये बताते हैं यार कि चीजें कैसे हैं। इसमें लार्वल फॉर्म्स के नाम आपको अगर मैं लिख के दूं, यहां पे M S R C M, पांच लार्वा के नाम है, ये आपको ऑप्शन में लिखे मिल जाते हैं, इसलिए मैंने आपको ये नाम लिख दिए। पहले लार्वा का नाम होता है मिरासीडियम, पहले लार्वा का नाम है मिरासीडियम, एक नाम हो गया। दूसरे लार्वा का नाम होता है स्पोरोसिस्ट, स्पोरोसिस्ट। तीसरे लार्वा का नाम होता है रेडिया, एक नाम और लिखा हमने सरकेरिया, और एक नाम लिखा हमने मेटासर्केरिया, मेटासर्केरिया, ठीक है। Miracidium, sporocyst, redia, cercaria, metacercaria, पांच नाम आ गए। इनमें से बच्चों ये, ये पूछता है वो कि भाई कौन सा लार्वा किसके लिए इन्फेक्टिव है। अगर मिरासीडियम है ना तो इसका मतलब ये कि ये इन्फेक्टिव स्टेज है किसके लिए, ये स्नेल्स के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है, और स्नेल्स का मतलब होता है सेकेंडरी होस्ट, ठीक है। ये इन्फेक्टिव स्टेज है किसके लिए, ये इन्फेक्टिव स्टेज है स्नेल के लिए, और स्नेल का मतलब सेकेंडरी होस्ट। और ये जो मेटासर्केरिया है ये इन्फेक्टिव स्टेज है किसके लिए, ये शीप के लिए, और शीप का मतलब प्राइमरी होस्ट। तो आपको ये दो स्टेज तो एटलीस्ट याद रखनी रखनी है कि प्राइमरी होस्ट के लिए कौन सी इन्फेक्टिव स्टेज है और सेकेंडरी होस्ट के लिए कौन सी इन्फेक्टिव स्टेज है। चांस वैसे नीट में कम ही है, नीट में आने के चांस कम ही है, लेकिन जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करते हो वहां पे लिखा हुआ मिलेगा, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करोगे और आपको जो क्वेश्चन पूछे हुए हैं प्रीवियस ईयर में, अगर वो हमारे से होते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस बिल्टअप होता है। वरना ये कि जब हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने बैठ-, बैठते हैं animal kingdom के, तो फिर यार ये भी नहीं आता, ये भी नहीं आता, ये भी नहीं आता, लगता है जैसे कुछ भी नहीं आता। तो एटलीस्ट कॉन्फिडेंस बिल्टअप होता है तो फिर बहुत कुछ अच्छा हो जाता है। तो इसीलिए सब चीजें बताई जा रही हैं। अब यहां पे यार फैशियोला से डिजीज कौन सी होती होगी? फैशियोला से जो डिजीज होती है उसका नाम मैं आपको अगर बता दूं, फैशियोला से डिजीज होती है उसका नाम होता है फैशियोलियासिस। क्या नाम लिख दिया हमने? फैशियोलियासिस। और फैशियोलियासिस जो है उसका एक और नाम होता है, उसको हम और बोलते हैं लिवर रॉट। लिवर गलने लगता है, खराब होने लगता है। यहां पे तो लिवर रॉट लिखा है, किसी को यह भी नाम याद है क्या? रेड रॉट जो है ये किसको होती है डिजीज? रेड रॉट भी कोई डिजीज होती है क्या? रेड रॉट भी कोई डिजीज होती है क्या? अगर होती है तो किसको होती है? शीप को होती है, स्नेल को होती है, मैन को होती है, पिग को होती है, किसको होती है? रेड रॉट कोई डिजीज होती है क्या? अरे वाह यार, निधि सेंगर, निधि सेंगर का जवाब यार। रेड रॉट जो होती है ये होती है शुगर केन को। अगर ये गन्ना खाने वाले लोग हो कुछ तो उनको पता होगा, कभी कभी गन्ना खाते हैं तो उसमें पूरा का पूरा लाल सा निशान आ जाता है ऊपर से नीचे तक, ठीक है। और ये तो यार नीचे मतलब फंगल डिजीज है, फंगल डिजीज है। कौन कॉज करता है? कोलेटोट्राइकम। फंगल डिजीज है कोलेटोट्राइकम फेलकेटम, कोलेटोट्राइकम फेलकेटम, ठीक है। कोलेटोट्राइकम फेलकेटम इसको कॉज करेगा। फंगस है जो कि शुगर केन में रेड रॉट कॉज करेगा। और अगर हम लोग लिवर रॉट देगा तो ये फिर फैशियोला का डिजीज है, फैशियोलिसिस बोलते हैं हम लोग इसको। चलिए फैशियोला के बारे में तो ये। अब एक नाम और जो आपको बताया था उसकी एक फीचर तो बड़ी इंपॉर्टेंट है यार, उसकी एक फीचर तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। हालांकि यहां पे भी एक और स्ट्रक्चर है कि एक स्ट्रक्चर होता है लॉरर्स कैनाल, Laurer's canal, tapeworms के मतलब प्लेटिहेल्मिन्थ्स के बारे में पूछा जाता है तो, तो यहां पे act as vagina, act as vagina, breeding season में बनने वाला स्ट्रक्चर है, ब्रीडिंग सीजन में बनने वाला स्ट्रक्चर है, वेजाइना की तरह काम करता है। बस इसमें इतना याद रखना है और कुछ नहीं, ठीक है, इसमें बस इतना याद रखना है और कुछ नहीं है बेटा। इफेक्ट ऑफ रेड रॉट, कोई भी डिजीज होती है इसका मतलब ये कि उस क्रॉप को खराब करती है ना, तो शुगर केन को डैमेज करती है, बस इतना है। एंड यहां पे और देखते हैं यार, ये लॉरर्स कैनाल इसमें याद रखना है आपको। और एक नाम मैं आपको और बोर्ड पे लिख के बस जल्दी से वाइंड अप करता हूं कि क्या याद रखना है आपको। एक नाम लिखा हमने यहां पे शीस्टोसोमा, क्या नाम बताया? शीस्टोसोमा। शीस्टोसोमा में स्पीशीज का नाम हमने बताया हीमेटोबियम। हीमेटोबियम का मतलब ये ब्लड फ्लूक है, ये ब्लड फ्लूक है और ये ब्लड के अंदर ही रहेगा ना, इसका मतलब ये कि जो पेल्विक रीजन की ब्लड वेसल्स हैं ब्लैडर के आसपास वाली, उनमें मिलता है, ठीक। इसमें क्या याद रखना है, इसमें हमने एक तो बनाया ये, ये है मेल, इस मेल के अंदर हमने यहां पे आपको एक लंबी सी कैनाल दिखा दी, एक स्लिट है, एक स्लिट दिखा दी है, और इसके अंदर हमने यहां पे एक ये दिखा दी है फीमेल। ये हमने रेड कलर में इसके अंदर ये फंसी हुई, इसके अंदर रिसाइड करती हुई एक ये दिखा दी है फीमेल। रेड कलर वाली के लिए हमने निशान बना दिया फीमेल का, और ये ब्लू वाला जो है हमने इसको निशान बना दिया, ये मेल है। तो मेल फीमेल अलग अलग है, और ये जहां रह रहा है ना, हाँ, उस जगह का नाम होता है गायनेकोफोरिक कैनाल। तो ये नाम पूछा जाता है गायनेकोफोरिक कैनाल किस में मिलती है, तो गायनेकोफोरिक कैनाल मिलती है किसमें? शिस्टोसोमा में। अब कैसे याद रखना है, गायनी वर्ड आता है किसके लिए? फीमेल के लिए। फोरिक वर्ड किसके लिए आता है? टू बेयर के लिए। इसका मतलब फीमेल को बेयर करने वाली कैनाल है। जब फीमेल को बेयर करने वाली कैनाल है तो उसका मतलब ऑब्वियसली मेल में मिलेगी ना। फीमेल को बेयर करने वाली कैनाल है तो उसका मतलब ऑब्वियसली मेल में मिलेगी। तो गायनेकोफोरिक कैनाल का फंडा ये। अब यहां पे female reside in the inside male body, बिल्कुल मेल की एक कैनाल के अंदर फीमेल रहती है। बच्चों अब आ जाते हैं हुकवॉर्म, बेटा यहां नहीं है, hookworm is Ancylostoma, hookworm is Ancylostoma, Rakesh, hookworm is Ancylostoma. अब बच्चों आ जाते हैं हम लोग टेप वॉर्म्स के ऊपर। अब बस टेप वॉर्म्स और बता दें आपको जल्दी से शॉर्ट में। टेप वॉर्म्स, अब ये टेप वॉर्म जो है इनकी क्लास का नाम होता है सेस्टोडा, फ्लूक्स की क्लास का नाम होता है ट्रीमेटोडा, और यहां पे क्लास का नाम है सेस्टोडा। सेस्टम वर्ड होता है टेप के लिए, इसीलिए नाम ये सेस्टोडा क्लास का नाम, और यहां पे टेप वॉर्म इसके मेंबर्स का नाम। टेप वॉर्म्स में एक बात आपको क्या याद रखनी है, बॉडी टेप जैसी है, बॉडी टेप जैसी है, इसमें तो बताने जैसा कुछ नहीं है यार, अंडरस्टूड है। यहां पे एक बहुत बढ़िया सी इंपॉर्टेंट सी बात है, इसमें एक्चुअली एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर, Locomotory structure and sensory structure and sensory structure, ये सब यहां पे क्रॉस कर दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये जहां रह रहा है, ये गट के अंदर रह रहा है ना टेपवर्म, तो इसके चारों तरफ खाना ही खाना है, और वो भी प्री डाइजेस्टेड। उसको हमने डाइजेस्ट कर लिया भाई, इसको क्या करना है, इसको उसको खा के डाइजेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ये तो अपनी पूरी बॉडी सरफेस से उसको एब्जॉर्ब करेगा। इसके पास एलिमेंट्री कैनाल नहीं है, इसके पास कोई माउथ नहीं है, इसके पास कोई एनस नहीं है, एलिमेंट्री कैनाल ही नहीं है भाई, सीधा बॉडी सरफेस से इसको एब्जॉर्ब कर लेगा। एक बात। दूसरा ये कि यहां पे जब इसको कहीं जाना ही नहीं खाने के लिए तो उसको लोकोमोटरी स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, और जब इसको कहीं जाना ही नहीं है तो उसको खतरा सेंस या खाना सेंस करने की जरूरत नहीं है, तो उसको सेंसरी स्ट्रक्चर की जरूरत भी नहीं है। तो alimentary canal, sensory structure and locomotory structure tapeworms में एब्सेंट है, एंडोपैरासिटिज्म के साथ रिलेट हो रहा है। ठीक है, फ्री में खाना मिलता है बिल्कुल इसको, तो इसको फ्री में खाना मिल रहा है। अब यहां पे टेपवर्म के रिगार्डिंग मैं आपको दो तीन नाम आपको और बताता हूं यार। यहां पे टेपवर्म में एक नाम आता है हमारे पास इकाइनोकोकस, लेकिन बच्चों अगर यहां पे नाम आपको ये लिखा हुआ मिले इकाइनोकोकस, तो इसमें कोकस से आप बैक्टीरिया मत समझना, को इसका मतलब होता है डॉग्स टेपवर्म, इसका मतलब होता है डॉग्स टेपवर्म, ठीक है। या फिर इसको और बोलते हैं हाइडेटेड वॉर्म, या इसको और बोलते हैं हाइडेटेड वॉर्म। हार्डली तीन चार प्रोग्लोटिड्स होते हैं इसके अंदर, और इकाइनोकोकस का मतलब ये हो जाएगा ये स्मॉलेस्ट टेपवर्म है, ये स्मॉलेस्ट टेपवर्म है, ये स्मॉलेस्ट टेपवर्म है। एक ड्वार्फ टेपवर्म होता है, उससे कंफ्यूज मत करना, एक ड्वार्फ टेपवर्म होता है, ड्वार्फ वर्ड अलग है और स्मॉल वर्ड अलग है, ये स्मॉलेस्ट टेपवर्म है इकाइनोकोकस। बस इसमें इतना याद रखना है और कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ इतना याद रखना है और कुछ नहीं है। अब दो नाम और समझिए, एक नाम आता है हमारे पास टीनिया सोलियम और एक नाम आता है टीनिया सेजिनेटा। एक नाम लिखा हमने यहां पे टीनिया, स्पेलिंग देख लेना T A E N I A है, क्योंकि एक जगह spelling T I N E A भी होता है, वो फंगल होता है, वो टीनिया होता है, वो फंगल होता है। यहां पे टीनिया सोलियम, क्या नाम बताया, टीनिया सोलियम, और एक नाम यहां पे हमने टीनिया और इधर लिखा हमने सेजिनेटा, इधर लिखा हमने टीनिया सेजिनेटा। टीनिया सोलियम एक नाम है, टीनिया सेजिनेटा एक नाम है। अगर टीनिया सोलियम लिखा है, इसका मतलब होता है पोर्क टेपवर्म। पोर्क बोलते हैं हम लोग पिग के मीट को, और इसको हम लोग बोलते हैं pork tapeworm, Taenia solium. Taenia saginata जो है, हाँ, ये इसको बोलते हैं हम लोग बीफ टेपवर्म, इसको बोलते हैं हम लोग बीफ टेपवर्म, क्योंकि ये बीफ खाने से फैलता है और टीनिया सोलियम पोर्क खाने से फैलता है, इसलिए pork tapeworm and beef tapeworm ऐसे नाम आ गए।
अब यहां पे टीनिया सेजिनेटा में आपको एक दो चीजें और याद रखनी है जो सोलियम से कंपेयर करते हैं वो आपको क्वेश्चन में दे देगा। एक तो ये कि ये लॉन्गेस्ट टेप वॉर्म होता है, क्या नाम बताया, ये लॉन्गेस्ट टेप वॉर्म होता है, ये लॉन्गेस्ट टेप वॉर्म। लॉन्गेस्ट का मतलब कितना लॉन्ग, यहां लिखा 1000 से लेके 2000, के का मतलब 1000। अब ये किसके बारे में बात हो रही है, प्रोग्लोटिड्स के बारे में बात हो रही है। प्रोग्लोटिड्स का मतलब ये कि उसके जो सेगमेंट्स दिखते हैं ना उनको हम लोग प्रोग्लोटिड्स बोलते हैं। 1000 से लेके 2000 के आसपास प्रोग्लोटिड्स का नंबर होता है। आशीष सिंह thank you बेटा, ठीक है। एंड यहां पे अगर हम इसकी बात करें तो यहां पे हार्डली 800 से लेके 1000 प्रोग्लोटिड्स होते हैं। 1000, 800 से लेके 1000 प्रोग्लोटिड्स है, यहां पे 1000 से लेके 2000 प्रोग्लोटिड्स है, मतलब लंबाई जस्ट डबल हो गई ना, लंबाई जस्ट डबल हो गई, कुछ ऐसे मान लीजिए। अभी यहां पे और प्रॉपर्टीज अगर बताएं तो एक स्ट्रक्चर अभी पता नहीं होगा आपको, अभी समझाएंगे। एक स्ट्रक्चर होता है रोस्टेलम, और रोस्टेलम के ऊपर कुछ हुक्स होते हैं, Rostellum and hooks, rostellum and hooks, इनको हमने कर दिया क्रॉस कि ये स्ट्रक्चर टीनिया सेजिनेटा में नहीं होते हैं, ये स्ट्रक्चर टीनिया सेजिनेटा में नहीं होते हैं, टीनिया सोलियम में मिलेंगे, टीनिया सोलियम में मिलेंगे। अब ये क्या है इसको अभी समझाएंगे। अभी हम लोग एक्सप्लेन कर देते हैं आपको थोड़ा सा टीनिया सोलियम के बारे में। यहां पे देखो बच्चों, एक नाम लिखा हमने टीनिया और इधर लिखा हमने सोलियम, ठीक है। तो यहां पे आपको मैं एक क्लू दूं, अगर वो ये पूछे यार कि एक होस्ट के अंदर, एक पिग के अंदर या एक मैन के अंदर, सॉरी एक मैन के अंदर, एक मैन के अंदर कितने टीनिया मिलते होंगे, आंसर वन, आंसर वन। यहां पे नाम में ही छुपा हुआ है, ये सोलियम स्पीशीज का नाम है ना, और सोलियम बना हुआ है सोलो से। किससे बना हुआ है? सोलो से। सोलो का मतलब वन के लिए आता है ना, तो ये अपने होस्ट के अंदर, एक होस्ट के अंदर सिर्फ एक ही टीनिया मिलता है, इसलिए इसका स्पीशीज का नाम सोलियम। क्योंकि जब एक का इंफेक्शन हो जाता है तो फिर रेजिस्टेंस मिल जाता है कुछ, और फिर वो दूसरा स्टैब्लिश नहीं हो पाता है, कुछ इस टाइप का फंडा होता है, उसका मैकेनिज्म की जरूरत नहीं, बस इतना। अब ये टीनिया सोलियम जो है ये डाइजेनेटिक है, ये डाइजेनेटिक है, टेप लाइक होता है, वो सबकी जरूरत नहीं है। डाइजेनेटिक में भी यहां पे कुछ बात तो है, एक तो हमने लिखा यहां पे प्राइमरी होस्ट और एक लिखा हमने यहां पे सेकेंडरी होस्ट। प्राइमरी होस्ट जो है वो मैन होता है और सेकेंडरी होस्ट जो होता है वो पिग होता है, और दोनों होस्ट वर्टिब्रेट हैं। अगर आपने गौर किया हो, अगर आपने गौर किया हो बोथ वर्टिब्रेट्स, क्योंकि नॉर्मली अगर आप लोग और नाम पढ़ते हो ना तो वहां कहीं ना कहीं एक वर्टिब्रेट होता है, एक इनवर्टिब्रेट होता है। अगर मैं प्लाज्मोडियम की बात करूं जिससे मलेरिया होता है तो वहां पे मैन प्राइमरी वर्टिब्रेट है लेकिन मस्कीटो इनवर्टिब्रेट है। अगर मैं ट्रिपेनोसोमा की बात करूं जिससे स्लीपिंग सिकनेस होता है तो वहां पे ट्रिपेनोसोमा में भी मैन तो प्राइमरी होस्ट है, लेकिन वहां पे एक फ्लाई होती है जिसको हम लोग बोलते हैं सेट्सी फ्लाई, ग्लोसिरा पेल्पेलिस, वो हमारे पास फ्लाई है, तो इसका मतलब इनवर्टिब्रेट। अगर मैं लीशमैनिया डोनोवनी का नाम दूं आपको, जिससे कालाजार होता है, वहां पे मैन प्राइमरी होस्ट है, लेकिन सैंड फ्लाई वहां पे सेकेंडरी होस्ट होता है, वो इनवर्टिब्रेट। मतलब जो कॉमन से हमारे पास पैरासाइट हैं, हाँ वो जो कॉमन से पैरासाइट हैं उनमें टीनिया, हाँ छपा है ना, हाँ बिल्कुल उपेंद्रा बेटा, वहां पे ये छपा हुआ है, टीनिया छपा हुआ है, टीनिया छपा हुआ है और फेशियोला छपा हुआ है, टीनिया और फेशियोला छपा हुआ है। अब ये और देखते हैं यार क्या है यहाँ पे, वर्टिब्रेट होस्ट हो गए। अब यहां पे अगर मैं इसकी फिगर थोड़ी सी आपको एक्सप्लेन कर दूं कि उसमें है क्या, फिगर में आपको यहां पे स्ट्रक्चर दिखता है एक, ये ऑलपिन के हेड जैसा स्ट्रक्चर, जैसे ऑलपिन होती है ना उसके हेड जैसा स्ट्रक्चर। और इसके बाद फिर यहां पे ये कुछ हमने ऐसे, ये इसके प्रोग्लोटिड्स कुछ ऐसे ये दिखा दिए। अब इसमें इसकी ये कुछ स्ट्रक्चर में ऐसे हमने दिखा दिया। अब इसमें एक चीज और भी है, देखो ये जो प्रोग्लोटिड्स है ना, कुछ ऐसे हैं जो कि स्क्वायर होते हैं और कुछ लास्ट वाले होते हैं वो कुछ ऑब्लोंग से होते हैं, कुछ टॉल होते हैं। ये जो इसका ये स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम लोग स्ट्रोबिला। स्ट्रोबिला का मतलब हो जाएगा इसकी ये कुछ लंबी सी बॉडी। यहां पे ये स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं हम लोग नेक, जहां से बडिंग होके नए सेगमेंट जुड़ते हैं। और यहां पे इसमें ये हमने दिखाए चार सकर्स होते हैं और ये कुछ हुक्स होते हैं। ये जो ये स्ट्रक्चर है इसका, इसको बोलते हैं हम लोग स्कॉलेक्स, इसको बोलते हैं हम लोग स्कॉलेक्स। स्कॉलेक्स में ये जो इसकी चोंच सी निकली हुई है ना, इसका नाम रोस्टेलम होता है। और रोस्टेलम के ऊपर हमने हुक दिखा रखे हैं, रोस्टेलम के ऊपर हमने हुक दिखा रखे हैं। ये यहां पे इसके सकर्स हैं और इन सकर्स का नंबर होता है टोटल फोर। आपको तीन दिख रहे हैं सामने, लेकिन एक पीछे की तरफ हो जाएगा, कुछ इस टाइप का इस अरेंजमेंट। और ये स्ट्रक्चर स्कॉलेक्स है, इसको हेड मत बोलना, इसको हेड मत बोलना। हेड क्यों नहीं बोलेंगे इसको? क्योंकि हेड हम बॉडी के उस स्ट्रक्चर को बोलते हैं जहां पे सेंसरी स्ट्रक्चर हो और जहां पे फीडिंग स्ट्रक्चर हो। ना तो यहां पे माउथ है, ना यहां पे कोई आई ईयर या कोई सेंसरी स्ट्रक्चर, इसलिए इसको हम लोग हेड नहीं बोल सकते हैं। और यहां पे ये इसके जो प्रोग्लोटिड्स है ना, ये जो प्रोग्लोटिड्स हैं, प्रोग्लोटिड्स का मतलब ये कि इसके ये जो सेगमेंट्स आपको दिख रहे हैं इनको बोल रहे हैं हम लोग प्रोग्लोटिड्स। यहां पे आपको ये तो बता ही दिया था कि यार सीडो सेगमेंटेशन होता है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक लेवल पे आपको सेगमेंटेशन नहीं दिखता ये। और ये सेगमेंटेशन जो है आपको कैसे दिख रहा है कि यहां पे इसके नेक से ये इसके प्रोग्लोटिड्स ऐड होते हैं। प्रोग्लोटिड्स में एक तो हमारे पास होते हैं इमेच्योर, एक तो होता है हमारे पास इमेच्योर, एक होता है हमारे पास मेच्योर टाइप के, और एक तीसरा टाइप होता है उसको बोलते हैं हम लोग राइप, या फिर राइप को और बोलते हैं ग्रेविड। इतनी बात समझ में आई, तीन टाइप के प्रोग्लोटिड्स हैं। और बच्चों एक और टर्म है हमारे पास, अगर आप लोग ये याद करो, एक नाम लिखा है एपोलिसिस।
क्या बताया आपको? एपोलिसिस। एपोलिसिस का मतलब होता है डिटैचमेंट ऑफ राइप प्रोग्लोटिड्स। जो राइप प्रोग्लोटिड्स हैं वो इसके पोस्टीरियर एंड से यहां से वो डिटैच करते रहते हैं। तो राइप प्रोग्लोटिड्स का इसके एंड से डिटैच होना that we called apolysis. Gravid proglottids का या फिर राइप प्रोग्लोटिड्स का डिटैच होना दैट वी कॉल एपोलिसिस। इतनी बात समझ में आ गई? बस अब तो चैप्टर कंप्लीट हो गया यार, अब तो चैप्टर ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया भाई। अब सुनो यार, यहां पे अगर मैं आपको कुछ ऐसे बताऊं, देखो कि इसमें कुछ हमने ये स्ट्रक्चर दिखाया, ये स्ट्रक्चर दिखाया हमने, और हमने एक स्ट्रक्चर दिखा दिया ये, एक हमने दिखा दिया ये, ये हमने लिख दिया ये ह्यूमन इंटेस्टीन है और ये पिग की इंटेस्टीन है। ऐसे ये बताओ यार, ये टीनिया कहां रहता होगा? ये टीनिया रहता होगा ह्यूमन इंटेस्टीन में, यहां। और यहां पे ये क्या होगा कि इसके ये प्रोग्लोटिड्स यहां पे टूटते रहते होंगे। फिर क्या होता होगा कभी कि इसके फीकल मैटर के साथ, मतलब हमारे फीकल मैटर के साथ ये प्रोग्लोटिड्स बाहर आ जाते होंगे। जब ये प्रोग्लोटिड्स बाहर आते होंगे तो इन प्रोग्लोटिड्स के अंदर जो है कुछ स्ट्रक्चर और भी है। इन प्रोग्लोटिड्स के अंदर एक स्ट्रक्चर जो मैं आपको बताऊं कि कुछ ये बनाया, ठीक, और इसके ऊपर हमने एक और डबल कवरिंग दिखा दी। इसके अंदर यहां पे 1 2 3 4 5 6 ऐसे दिखाया, ये स्ट्रक्चर 1 2 3 4 5 6, ये हेक्सागन, इसके ऊपर एक और कवरिंग आ गई, उसको एम्ब्रियोफोर। और इस स्ट्रक्चर का नाम हमारे पास क्या आ गया? इस स्ट्रक्चर का नाम आ गया हमारे पास ऑन्कोस्फीयर, ठीक है, ऑन्कोस्फीयर। ये ऑन्कोस्फीयर इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये ऑन्कोस्फीयर जो है ये इन्फेक्टिव स्टेज है किसके लिए? पिग के लिए। अब ये पिग जो होता है ये होता है कॉप्रोफेगस। सपोज किसी ऐसे बंदे के फीकल मैटर के ऊपर ये फीड करता है जो कि इन्फेक्टेड है टीनिया से, उसके फीकल मैटर के अंदर ऑन्कोस्फीयर प्रेजेंट है, तो ये ऑन्कोस्फीयर जो है ये पहुंच जाएगा पिग के अंदर। अब पिग के डाइजेस्टिव जूसेस क्या करेंगे? हाँ, वो पहले तो ये आ गया, ये आ गया, इसके ये इसके हुक्स हैं, इसकी कवरिंग डिसॉल्व हो जाएगी और अंदर से लार्वा हैच करेगा और ये इस लार्वा के हुक निकल आएंगे बाहर। इस स्टेज का नाम है हमारे पास क्या है? हेक्साकेंथ। तो हेक्साकेंथ निकल के आ गया बाहर। ये अपने हुक की हेल्प से इसकी वॉल को पेनिट्रेट करेगा, कुछ पेनिट्रेशन ग्लैंड भी होते हैं उसके थ्रू भी। और फिर यहां पे आप ये मान लिए कि ये इसकी किसमें, इसकी मसल्स के अंदर पहुंच जाएगा। जब ये इसकी मसल्स के अंदर पहुंचेगा तो फिर इतने में करेगा क्या ये, इतने में यार ये कुछ ऐसे कि ये इसका ये कुछ बन जाएगा प्रोस्कोलेक्स, इसके ऊपर एक कवरिंग भी बन जाएगी यहां पे। लेकिन अब इस स्ट्रक्चर का नाम कुछ और है।
अब इस स्ट्रक्चर का नाम है हमारे पास सिस्टी सर्कस। क्या नाम दिया हमने? सिस्टी सर्कस। या सिस्टी सर्कस के अलावा एक और नाम दे सकता है। अब इसको हमने नाम दे दिया ब्लैडर वॉर्म, क्योंकि इसके साथ एक ब्लैडर टाइप स्ट्रक्चर भी लगा हुआ है, ब्लैडर वॉर्म। ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास उस पिग की स्ट्रिएटेड मसल्स है। ये उस पिग की स्ट्रिएटेड मसल जो है, ये उसकी नेक की हो सकती है, ये उसकी टंग की हो सकती है, ये उसकी शोल्डर की हो सकती है। मतलब ये ब्लड के थ्रू उसकी मसल्स में जाके स्टेब्लिश हो जाएगा और वहां पे सिस्टी सर्कस बना लेगा। और ऐसे पिग का ऐसा मीट जिसके अंदर ये स्टेज है, उसको बोलते हैं हम लोग मीजली पोर्क। पिग का मीट मतलब ऐसा पोर्क जिसके अंदर ये इन्फेक्टिव स्टेज है, उसको हमने बोल दिया मीजली पोर्क। अब सपोज ये कि इस पिग को स्लॉटर किया जाता है, काटा जाता है, हाँ, किस पर्पस के लिए? खाने के लिए। और फिर जब इसके मीट को पकाया जाता है और अच्छे से नहीं पकाया मान लिया, तो फिर ये जो ये बिना मरे, ये पूरा मरा नहीं है, और ये आ जाएगा उस बंदे के गट के अंदर जिसने इसको खाया। अब क्या होगा, यहां पे अंदर आने के बाद इसका ये जो कवरिंग है डिसॉल्व हो जाएगा और इसका जो प्रोस्कोलेक्स है वो इवेजिनेट करके बाहर निकल जाएगा, ये इसका ब्लैडर डिटैच कर जाएगा। और जब ये ब्लैडर डिटैच कर जाएगा तो इसकी नेक जो है ना, इस नेक से यहां पे ये बडिंग होते होते इससे पूरा का पूरा टीनिया बन जाएगा। लाइफ साइकिल कुछ ऐसे चलेगी। आपको दो बातें याद रखनी है, कौन कौन सी? एक तो ये कि एक तो ये सिस्टी सर्कस जो है ये इन्फेक्टिव स्टेज है किसके लिए? प्राइमरी होस्ट के लिए। प्राइमरी होस्ट कौन है भाई? प्राइमरी होस्ट यहां पे man. Infective stage for primary host cysticercus और ब्लैडर वॉर्म, पोर्क खाने से हो रहा है, मीजली पोर्क खाने से हो रहा है। और infective stage for secondary host pig के लिए ऑन्कोस्फीयर। इतना याद हुआ? एक चीज और, कभी किसी जमाने में इस मीजली पोर्क को यह कह के बेचा जाता है भैया इसको खाओ वजन कम हो जाएगा। एक्चुअली आप मार्केट में देखते हो दो तरह के ऐड आते हैं, एक तो ये कि वेट गेन, एक वेट लॉस। जिसका वेट कम है, हाँ, वो चाहता है कि उसका वेट ज्यादा हो जाए, जिसका वेट ज्यादा है वो चाहता है उसका वेट कम हो जाए। दोनों तरह के लोग हैं सोसाइटी में ना। तो जिनका वेट ज्यादा है उनका वेट कम करने के लिए ये कैसे बेचा जाता था यार? अब इसकी बायोलॉजी फिलहाल तो आपको समझ में आ रही है ना। इसकी बायोलॉजी ये है कि आप अगर किसी को ये रिकमेंड कर रहे हो कि भैया ये खा ले तेरा वेट कम हो जाएगा, इसका मतलब आप उसको बीमारी पे इन्वाइट कर रहे हो। आप कह रहे हो बेटा बीमार हो जाए तेरा वेट कम हो जाएगा। तो बीमार करके वेट करना it is not a healthy way, मतलब ये प्रॉपर तरीका नहीं है, हाँ ये एथिकल तरीका नहीं है वेट कम करने का, ये सही तरीका नहीं है। भाई किसी को हम लोग गट का पैरासाइट दे दो, उसकी भूख वूख उड़ जाए और वो फिर अगर खाना बंद कर दे, ऑब्वियसली उसका वेट कम हो जाएगा, लेकिन वो बीमार हो गया भाई, वो बीमार हो गया, उसको और कॉम्प्लिकेशन हो जाएंगे। तो वेट कम करने का तरीका ये नहीं होता, लेकिन कभी ऐसे बेचा जाया करता था, ये आपको बताया। तो यहां पे इस लाइफ साइकिल में दो चीजें थी, हाँ, एक तो infective stage for primary host, primary host मतलब मैन, आंसर हमारे पास सिस्टी सर्कस या ब्लैडर वॉर्म, और एक आगे हमारे पास इन्फेक्टिव स्टेज फॉर किसके लिए, सेकेंडरी होस्ट, सेकेंडरी होस्ट मतलब पिग, उसके लिए ऑन्कोस्फीयर। और इससे जो बीमारी होती होगी ना, उस बीमारी का नाम क्या हो जाएगा, टीनियासिस। उस बीमारी का नाम हो जाएगा टीनियासिस। चलो बस अब मुझे यहां पे आपके जो है दो चार मिनट और चाहिए सेशन एंड करने के लिए। अब मुझे दो चार मिनट और चाहिए सेशन एंड करने के लिए। अब क्या बताना है मुझे, ये जो ऑन्कोस्फीयर है ये किसके अंदर जाता है भाई बच्चों? ये ऑन्कोस्फीयर जाता है पिग के अंदर।
ये जाता है पिग के अंदर। अब यहां पे ऐसा भी हो सकता है कि यार गलती से हमारे अंदर भी जा सकता है क्या? अब मैं टीनियासिस नहीं, अब मैं आपको एक और बीमारी बता रहा हूं, इससे भी ज्यादा खतरनाक है। टीनियासिस में तो फिर भी यार चलिए कुछ ज्यादा खतरा नहीं है, लेकिन इससे ज्यादा खतरनाक बीमारी जो है ना, उस बीमारी का नाम है सिस्टीसर्कोसिस। अब ये सिस्टीसर्कोसिस में होता क्या होगा, जरा ये सुन लो। सिस्टीसर्कोसिस में होता क्या है कि यहां पे इसके सिस्ट बनते हैं और वो सिस्ट बनेंगे ब्रेन में। जब ब्रेन में सिस्ट बनेंगे तो उसका मतलब नेक्रोसिस होगा, ब्रेन की सेल बनेगी, बंदे को फिट्स पड़ने लगेंगे, फाइनली उसकी डेथ हो सकती है अगर ट्रीटमेंट नहीं होता। अब ये कैसे होता है, मैंने आपको अभी ये बताया कि ऑन्कोस्फीयर जो है, ये ऑन्कोस्फीयर हमारे फीकल मैटर में मिलता है और हमारे फीकल मैटर से ये पहुंचता है पिग के अंदर। अगर ये एक्सीडेंटली हमारी बॉडी में आ जाए, अब एक्सीडेंटली हमारी बॉडी में कैसे आ सकता है, अब एक्सीडेंटली हमारी बॉडी में कैसे आ सकता है ये सुनो यार। हमारी बॉडी में ऐसे आ सकता है ये कि जैसे ये जो ऑन्कोस्फीयर है, मतलब ये जो हॉर्स मतलब काउ डंग है, हमारा फीकल मैटर है, कि एक होता है कंपोस्ट खाद, एक तो होता है फर्टिलाइजर, एक होता है खाद, है ना, हाँ कंपोस्ट। तो कंपोस्ट बनाने के तरीके आपको पता होंगे। सपोज ये कि यार कहीं हमने गड्ढे में कंपोस्ट तैयार किया, वहां पे किसी ऐसे बंदे का भी फीकल मैटर था जिसको टीनियासिस हुआ हुआ था, मतलब उस कंपोस्ट के अंदर ऑन्कोस्फीयर है, उस कंपोस्ट के अंदर ऑन्कोस्फीयर है। कहीं कैबेज की फील्ड है जहां कैबेज उगा रखी है और हम कंपोस्ट ऐसे डाल रहे हैं, कंपोस्ट हम लोग ऐसे डाल रहे हैं। कैबेज में क्या होता है, उसका जो एडिबल पार्ट होता है उसके लीफी बड होता है, लीफी बड हो सकता है उसके पत्तों के फोल्ड के बीच में वो ऑन्कोस्फीयर आके गिर जाए, ठीक है। अर्थवर्म फ्रॉग नहीं पढ़ना बच्चा, अर्थवर्म फ्रॉग नहीं पढ़ना रूपल शर्मा, हाँ फिर भी अगर आप लोगों को जरूरत होगी मैं पढ़ा दूंगा, अर्थवर्म फ्रॉग मैं पढ़ा दूंगा यार, ठीक है। पहले हम मेन सिलेबस कंप्लीट करेंगे, उसके बाद अर्थवर्म फ्रॉग पढ़ेंगे। पहले मेन तो हो जाए यार, पहले जो सिलेबस में नहीं है पहले उसमें अभी नहीं अटकेंगे हम। अब यहां पे यार ये बताया मैंने आपको कि गलती से अगर वो कैबेज टाइप चीजों के अंदर ऑन्कोस्फीयर आ गया, और ये जो कैबेज है अगर हम लोग घर पे बना के खा रहे हैं तो हम लोग साफ सफाई से बना सकते हैं, लेकिन बच्चों आप लोग एक बात ये सोचो कि ये जो हम लोग पार्टीज में, शादी वगैरह में, जहां पे बड़ी मतलब हजार दो हजार लोग हैं इनवाइटेड हैं, यहाँ पे रोड साइड में हम लोग चाउमीन खा रहे हैं, बर्गर खा रहे हैं, तो वहां पे हम क्या मतलब एक तो ये कि उसका टेस्ट ही अलग होता है। अगर हम लोग कहीं बड़ी शादी में जा रहे हैं तो उसके खाने का टेस्ट ही अलग होता है, वो जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम घर पे चाह के भी नहीं मिला सकते। वो जो शादियों के खानों में इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं वो हम घर में चाह के भी नहीं मिला सकते, इसीलिए वो टेस्ट को हम मैच नहीं कर सकते, इसलिए उस टेस्ट को हम लोग मैच नहीं कर सकते। अगर कहीं यार शादी का खाना बन रहा है, अगर आपने उस पंडाल को विजिट किया हो तो आपको पता होगा कि अगर गर्मी का सीजन है तो इसका मतलब ये पसीना कितना आता होगा, और उनके लिए किसी ने यार एसी वेसी नहीं लगा रखे हैं। और अगर वो पूरी के लिए आटा गूंथते होंगे तो उसका मतलब उसमें नमक या पानी डालने की जरूरत कितनी होती होगी आपको पता है यार कि वो अगर पानी डाल भी रहे हैं तो उसमें ये कि पसीना भी उसके साथ मिक्स तो हो ही रहा है, या फिर ये कि वो बार बार अगर ऐसे कर रहे हैं तो फिर आपको पता है यार कि वो सब चीजें चलेंगी यार।
वो सब चीजें चलेंगी। घर में कहाँ डाल सकते हैं हम लोग यार? अगर आप लोग सब्जी की बात कर रहे हैं तो यार वहां पे आपको क्या पता है, एक उसमें किसी बाल्टी किसी बड़े से बर्तन में डाली, डाल के निकाल ली यार, तो उसकी सफाई आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यार। घर में हम साफ कर सकते हैं। तो बस इसका मतलब ये कि कैबेज टाइप चीजें अगर हम लोग बाहर में खाते हैं, सैलेड वगैरह इस टाइप की चीजें हम बाहर में खाते हैं, तो फिर उनसे इन्फेक्शन होने का चांस होता है। सिस्टिसर्कोसिस थोड़ी ज्यादा खराब है यार, थोड़ी ज्यादा खराब बीमारी है। एक नाम आपने सुना होगा कि ये लिएंडर पेस का नाम सुना है आप लोगों ने? लिएंडर पेस, लिएंडर पेस का नाम सुना है आपने? चलो टेनिस प्लेयर है, हाँ, कभी किसी जमाने में उनको जो है सिस्टिसर्कोसिस हो गया था, इसका इंफेक्शन हो गया था, तो ठीक है ट्रीटमेंट हो जाता है, कोई ऐसा भी नहीं है कि अगर नहीं ट्रीटमेंट नहीं होता। चलिए फिर यहाँ पे यार Platyhelminthes is over, Platyhelminthes is over. आज तो चलिए ज्यादा टाइम नहीं लगा, 70 मिनट 68 मिनट्स में हमारा सेशन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम लोग एस्केलमिन्थेस डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम लोग एस्केलमिन्थेस डिस्कस करेंगे, लेकिन यहां तक याद कर लेना। हम पहले क्या करेंगे, हम पहले रिवीजन करेंगे, वही 5-7 मिनट जो आज जैसे चला था, और फिर उस रिवीजन के बाद हम लोग एस्केलमिन्थेस पढ़ेंगे। पहले रिवीजन करेंगे, उसके बाद एस्केलमिन्थेस करेंगे। हाँ, और साथ साथ एनसीईआरटी जरूर पढ़ते रहना, क्योंकि एनसीईआरटी तो अब आपको हलवा लगेगी यार। इसका मेंटी क्विज करा देंगे यार, इसका मेंटी क्विज करा देंगे। मेंटी क्विज तो वैसे फिजियोलॉजी का भी हुआ यार, फिजियोलॉजी कंप्लीट हो गई थी लेकिन मेंटी नहीं हुआ अभी तक। फिजियोलॉजी भी कंप्लीट हो गई थी, उसका भी मेंटी नहीं हुआ। एक्चुअली मेंटी में पता क्या होता है, मेंटी में बहुत सारे ऑडियंस हो तब मजा आता है। आप अभी इस चैनल, वो जैसे अभी किसी बच्चे ने लिखा था हाँ कि अंडररेटेड चैनल है, तो पहले चैनल थोड़ा पॉपुलर होने दो, जब भीड़ आएगी ना तब मेंटी में तब मजा आता है, जब भीड़ आएगी तब मेंटी में मजा आता है। ठीक है आशीष सिंह, <laughs> ठीक है ठीक है, थैंक यू बेटा, थैंक यू थैंक यू। अच्छा 30-40 फ्रेंड आप बुला लोगे, अरे वाह यार मजा आ गया। तो इतना कैसे याद रख पाते हैं बेटा आप भी, आपको भी याद हो जाएगा यार, जब आप लोग एमबीबीएस करोगे तो आपको भी यार सब चीजें याद हो जाएंगी यार। चलिए गुड नाइट यार, आज के लिए इतना, बाकी फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। चलिए गुड नाइट।